जब से एआई आया है, लोगों के काम करने की उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। जो लोग ऑनलाइन काम करना नहीं चाहते थे, अब वो भी ऑनलाइन काम करके घर बैठे काफ़ी अच्छा पैसा कमा रहे हैं। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक ऐसा खतरनाक वेबसाइट जिसका यूज़ करके आप फोटोग्राफी या फिर प्रोडक्ट फोटोग्राफी में अपना करियर बिल्ड कर सकते हो। और ये वेबसाइट इतना खतरनाक है कि आप ओनली सिंगल क्लिक में किसी Photo को किसी भी एंगल में चेंज कर सकते हो, आप जैसा चाहो वैसा बना सकते हो। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप बिल्कुल ही मत करना। तो चलो मैं आपको लेके चलता हूँ वेबसाइट पे और हम पूरी डिटेल जानते हैं। तो जैसे आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करोगे तो आप इस वेबसाइट पे आ जाओगे। ये वेबसाइट है virtual look dot Wondershare dot com, या फिर आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे ट्राई इट नाउ का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और अपनी जीमेल आईडी के थ्रू यहाँ पे साइन इन कर लेना है। तो चलो यहाँ पे मैं साइन इन कर लेता हूँ, उसके आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। साइन इन कर लेने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाते हैं। पहला ऑप्शन है कि आप अपने खुद के Photo को जनरेट कर सकते हो, और जो दूसरा ऑप्शन है वो ये है कि आप अपने प्रोडक्ट की फोटोग्राफी कर सकते हो, वो भी एकदम नेक्स्ट लेवल तक। तो यहाँ पे हम दोनों ऑप्शन को समझेंगे। पहला ऑप्शन हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, अपना खुद का Photo लेते हैं और हम Photo को जनरेट करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे इस पर आप क्लिक कर देना, जनरेट नाउ का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपको अपने Photo को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सिंपली अपने Photo को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पे आप जैसे अपने Photo को सिलेक्ट कर लोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा आपके Photo को अपलोड करने में। तो चलो यहाँ पे हम वेट करते हैं। Photo अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको वो पार्ट को सिलेक्ट करना है जो आप रखना चाहते हो, मतलब अपने Photo में रखना चाहते हो, और जो पार्ट आप चेंज करना चाहते हो उसको आप सिलेक्ट मत करना। तो सिंपली यहाँ पे मैं अपने जो फेस है उसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, हेयर सिलेक्ट कर लेता हूँ और जो हैंड है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन दिख जाते हैं। तो यहाँ पे आप जेंडर सिलेक्ट कर लेना, मेल या फिर फीमेल। उसके बाद स्किन टोन आप सिलेक्ट कर लेना, फेयर, मीडियम, डीप, जो भी आपको सही लगे। यहाँ पे फेयर सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद एज ग्रुप आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे एडल्ट, चाइल्ड है या फिर एल्डर है, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको चाइल्ड Photo जनरेट करना है या फिर एल्डर, जो भी आप चाहो वैसा आप सिलेक्ट कर लेना। यहाँ पे मैं ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इधर की तरफ आपको एक ऑप्शन दिख जाता है यूजिंग टेम्पलेट। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाता है जनरेट नंबर, कि आपको कितनी इमेजेस जनरेट करनी है। तो यहाँ पे हम चार इमेज को जनरेट करेंगे। उसके बाद अब स्केल है, तो यहाँ पे आप अपने Photo की जो क्वालिटी है उसको कितना रखना चाहते हो, टू एक्स रखना चाहते हो या फिर फोर एक्स रखना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं टू एक्स ही सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर आप चाहते हो यहाँ पे कस्टम एडिटिंग करना, मतलब आप कस्टम एडिटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप प्रॉम्प्ट डाल के भी अपना इमेज को जनरेट कर सकते हो। ये भी, ये ऑप्शन भी आपको मिल जाता है, तो काफ़ी बेटर है। आप प्रॉम्प्ट डालो जो भी आपको चाहिए इमेज के, आप क्या चेंज करना चाहते हो अपने अंदर, तो वो आप यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिख सकते हो, ठीक है। तो अभी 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 इसको हम रहने देते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे यूजिंग टेम्पलेट पे हम आते हैं और नीचे की तरफ स्क्रॉल अप करोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन दिख जाते हैं। जिस मतलब आपको जिस टाइप का फ़ोटो बनाना है वो आपको सारे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आप कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हो आपके अकॉर्डिंग, मतलब आपके मूड के अकॉर्डिंग कि आपको कैसा फ़ोटो जनरेट करना है। तो सिंपली यहाँ पे मैं ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे मैं जनरेट नाउ पे क्लिक कर देता हूँ और जनरेट नाउ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका जो फ़ोटो है उसको ये जनरेट करना स्टार्ट कर देगा। तो हम वेट करते हैं थोड़ी देर, उसके बाद में जो रिज़ल्ट आएगा वो एकदम शॉकिंग रिज़ल्ट होगा, आप देखना। तो चलो मैं आपको रिज़ल्ट बताता हूँ, थोड़ा सा हम वेट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने फ़ोटो को जनरेट कर दिया है। यहाँ पे इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये बिफोर Photo कैसा था और आफ्टर आप देख सकते हो इसने बैकग्राउंड को चेंज कर दिया। उसके बाद मेरे जो कपड़े हैं उसको भी पूरा चेंज कर दिया, एकदम नेक्स्ट लेवल तक एडिट कर दिया। अब यहाँ पे आपको चार इमेजेस मिल जाती है, तो आप सिलेक्ट कर मतलब देख लेना आपको कौन सा वाला अच्छा लगता है। यहाँ पे मेरे को चारों के चारों काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है, तो मैं चारों को सिंपली क्या करूँगा, चारों को ही डाउनलोड कर लेता हूँ मैं। तो आपको यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप सिंपली इसको डाउनलोड कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे मैं आपको एक और इमेज को जनरेट करना बताता हूँ। तो चलो यहाँ पे हम एक और इमेज को जनरेट करते हैं, उसके बाद में हम आगे का प्रोसेस जानते हैं। तो चलो यहाँ पे हम अब अपने फेस को चेंज करना सीखते हैं कि कैसे आप अब अपना खुद का अवतार बना सकते हो। तो सिंपली यहाँ पे मैं फ़ोटो पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं अपने फ़ोटो को ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, बस ओनली मेरे कपड़े कपड़े को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं पूरा पार्ट चेंज करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको सेटिंग आपको देख लेना है, आपको मेल, उसके बाद जो आपका, तो उसके बाद यहाँ पे आपको एज ग्रुप सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको एज ग्रुप सिलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पे एल्डर कर देता हूँ। और यहाँ पे आपको कितने फ़ोटो सिलेक्ट करने हैं, मतलब कितने फ़ोटो बनवाने हैं, चार। उसके बाद यहाँ पे आपको टू एक्स कर देना है या फिर ओरिजिनल जो भी आप चाहो, कितनी आपकी क्वालिटी कितनी चाहिए। और यहाँ पे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे, आपको अपने मूड के अकॉर्डिंग किस टाइप का फ़ोटो जनरेट करना है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है और जनरेट पे क्लिक कर देना है। तो जनरेट पे मैं क्लिक कर देता हूँ और वेट करते हैं हम यहाँ पे कि आप क्या बना के देता है ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने फ़ोटो को जनरेट कर दिया है, मेरा जो फेस है उसको पूरा चेंज कर दिया है। और बिफोर ये फ़ोटो ऐसा था और आफ्टर आप देख सकते हो पूरा चेंजेस एकदम नेक्स्ट लेवल तक ही एडिट कर दिया और बैकग्राउंड तक चेंज कर दिया इसने। तो काफ़ी ज़्यादा कूल लग रहा है। तो सिंपली आप इसको डाउनलोड कर सकते हो डाउनलोड पे क्लिक करके।
अब यहाँ पे मैं आपको प्रोडक्ट फोटोग्राफी का बता देता हूँ कि आप प्रोडक्ट फोटोग्राफी अगर करते, करना चाहते हो और अपने अर्निंग करना चाहते हो तो आप प्रोडक्ट फोटोग्राफी यहाँ पे कर सकते हो। तो सिंपली यहाँ पे मैं डैशबोर्ड पे आ जाता हूँ और यहाँ पे प्रोडक्ट फोटोग्राफी का है तो सिंपली यहाँ पे आपको जनरेट नाउ पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपको अपने फ़ोटो मतलब आपका जो भी प्रोडक्ट होगा उसको आप सिलेक्ट कर लेना। तो सिंपली यहाँ पे मैं इन्हीं का जो एक प्रोडक्ट है नीचे सजेशन में आ रहा है तो मैं ये वाला प्रोडक्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने प्रोडक्ट को सिलेक्ट करना है कि आपको अपना जो प्रोडक्ट है वो रखना है बस ओनली, और बाकी का जो पार्ट आप नहीं दिखाना चाहते हो वो आप मतलब सिलेक्ट मत करना। जो पार्ट आप दिखाना चाहते हो बस वही आपको रखना है और आपको बाकी जो चेंज करना है वो ये चेंज कर देगा। तो सिंपली यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये परफ्यूम परफ्यूम को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और ओके पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाते हैं कि आपको कितने फ़ोटो को जनरेट करना है। यहाँ पे मैं चार सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद क्वालिटी आपको रखनी है टू एक्स फोर एक्स जो भी आपको सही लगे। और अगर आप कस्टम एडिटिंग करना चाहते हो तो आप यहाँ पे अपना खुद का प्रॉम्प्ट डाल के भी यहाँ पे कस्टम एडिटिंग कर सकते हो। आपके अकॉर्डिंग आपको किस टाइप का मतलब प्रोडक्ट बनवाना है तो यहाँ पे आप प्रॉम्प्ट डाल दो, आपका प्रोडक्ट पूरा बन जाएगा, ठीक है। और अगर आपको, और उसके बाद यहाँ पे हम नीचे चलते हैं। अब नीचे यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन मिल जाता है कि आपको कौन सा कलर आप सिलेक्ट कर सकते हो, तो आप कलर सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद नीचे आपको और भी ऑप्शन दिख जाते हैं। आप यहाँ पे आपको मूड के अकॉर्डिंग आपका जो भी क्लाइंट है वो क्या चाहता है, किस टाइप से चाहता है, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। कर लेने के बाद यहाँ पे आपको जनरेट नाउ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे हम चलो कुछ देर वेट करते हैं कि ये रिजल्ट क्या बना के देता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने एकदम वन क्लिक में कितना प्रोफेशनल टाइप में जनरेट करके दिया है। मतलब ये बिफोर ये ऐसा था और आफ्टर आप देख सकते हो परफ्यूम का मतलब नेक्स्ट लेवल की यहाँ पे प्रोडक्ट फोटोग्राफी इमेज जनरेट कर दी है इसने और काफ़ी कूल लग रहा है। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट करते हैं। उसके बाद ये वाला इमेज आप देख सकते हो और ये वाला देख सकते हो। तो इसने चारों की जो चारों जो इमेज है वो जनरेट करके दिए और नेक्स्ट लेवल की एडिट करके दिए। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे इसको आपको डाउनलोड कर लेना है और इसी तरीके से आप इमेजेस जनरेट कर सकते हो ये इस वर्चुअल Wondershare के अंदर। और काफ़ी ख़तरनाक वेबसाइट है, ओनली सिंगल क्लिक में आपका काम हो जाता है। तो आप यहाँ पे इसको यूज़ करना, आपको अच्छे रिजल्ट, एकदम बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाओ और इस वेबसाइट को यूज़ करो, आपको एकदम नेक्स्ट लेवल तक की एडिटिंग यहाँ पे आपको मिलेगी। ओनली सिंगल क्लिक करोगे और आपका जो Photo है वो जनरेट हो जाएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पूरी पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलो मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में।